मित्रों, आज हम चर्चा करेंगे औरंगजेब के जीवन के उन अनछुए पहलुओं की ओर जिनको कि आप शायद न जानते हो, या ऐसे बहुत से तथ्य जो आम लोग औरंगजेब के बारे में नहीं जानते। प्राय हम सभी के मस्तिष्क में औरंगजेब की जो छवि है, एक कट्टर और हृदयहीन मुगल शासक की छवि है, लेकिन ऐसा नहीं था। औरंगजेब का जीवन बड़ा विरोधाभासपूर्ण था। औरंगजेब मानवीय संवेदना भी रखता था और औरंगजेब के उन तथ्यों के बारे में हम में से बहुत से लोग नहीं जानते। औरंगजेब का जन्म मुगल बादशाह शाहजहां और उसकी बेगम मुमताज महल से हुआ था और इसका जन्म 1618 ईस्वी में आज के गुजरात के दाहोद स्थान पर हुआ था। पिता शाहजहां, मां मुमताज महल, जन्म 1618, स्थान दाहोद, गुजरात। ओके। औरंगजेब शुरू से बहुत जीवट किस्म का आदमी था, बहुत अच्छा योद्धा था और मुगल बादशाह शाहजहां ने इसीलिए इसकी बहादुरी को देखते हुए दक्कन का सूबेदार इसको बनाया और दक्कन विजय के उपलक्ष्य में इसको आलमगीर की उपाधि भी दी। तो आलमगीर इसकी उपाधि थी। अपने पिता की बीमारी और भाइयों के साथ लंबे संघर्ष के पश्चात इसको मुगल बादशाह बनने का मौका मिला। उत्तराधिकार का एक बड़ा लंबा युद्ध हुआ और उसके बाद जब ये शासक बना तो इसकी जो नीतियां थी वो बड़ी कट्टर थी। ऐसा लगता था कि एक ऐसा शासक है जो बहुत हृदयहीन है और कट्टर इस्लामिक सिद्धांतों को मानने वाला है, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं था। आज हम इसके जीवन के दूसरे पहलू पर चर्चा करेंगे। औरंगजेब जब दक्कन का वाइसराय था तो अपनी मौसी और अपने मौसा के बुलावे पर बुरहानपुर गया। इसके मौसा खाने जहां उस समय दक्कन में बुरहानपुर में थे, वहीं पर इसको एक कश्मीरी हिंदू लड़की जिसका नाम था हीराबाई जैनाबादी, वो एक नर्तकी थी, उसको इसने देखा और ये उसके प्रेम में पड़ गया।
एक ऐसा व्यक्ति जो कट्टर इस्लामी सिद्धांतों को मानने वाला था, लेकिन वो प्रेम किससे कर बैठा? एक हिंदू लड़की जिसका नाम हीराबाई जैनाबादी था। और उसके प्रेम में ये इतना गहराई से डूब गया कि उस नर्तकी के बदले इसने अपने राज दरबार की छितरबाई नाम की एक जो नर्तकी थी वो आसफ खां को दे करके हीराबाई जैनाबादी को इसने अपने पक्ष में ले लिया। तो हीराबाई जैनाबादी से इसने विवाह कर लिया, जो कि एक हिंदू नर्तकी थी। ये बहुत कुशल नृत्यांगना थी और इसके साथ वो दक्कन में काफ़ी अरसा इसने बिताया। कुछ समय बुरहानपुर में, उसके बाद दौलताबाद में, और कहते हैं कि इसी की संगत में औरंगजेब ने वो तमाम जो अखलाक थे, जो इस्लामी नियम और कानून के अनुसार थे, उनको छोड़ बैठा और ये दारू पीने लगा। बहुत ज़्यादा शराब के नशे में, शराब के उसमें रहने लगा। लेकिन थोड़े ही समय में हीराबाई जैनाबादी की मृत्यु हो गई। तो इसलिए उसकी मृत्यु के पश्चात औरंगजेब ने पश्चाताप करने के लिए शराब पीना छोड़ दिया और इसने अपने पापों के प्रायश्चित स्वरूप संकल्प लिया कि वो कट्टर इस्लामी सिद्धांतों को मानेगा और शराब को हाथ नहीं लगाएगा। तो हीराबाई जैनाबादी का आना उसके जीवन में, एक हिंदू नर्तकी का आना, साथ ही साथ उसके साथ शराब के नशे में धुत रहना और उसके जाने के बाद एक कट्टर इस्लामी सिद्धांतों के रूप में उसका परिणय उसके जीवन के विरोधाभास को दिखाता है। यही नहीं, औरंगजेब जब दक्षिण भारत में था तो उसने एक दूसरा विवाह भी किया जिसका नाम था दिलरस बानो बेगम। दिलरस बानो बेगम। दिलरस बानो बेगम के साथ जब इसने विवाह किया तो इसकी प्रिय पत्नी में से थी और दिलरस बानो बेगम, जिसको हम राबिया उद दौरानी के नाम से भी जानते हैं, राबिया उद दौरानी, राबिया उद दौरानी औरंगजेब की प्रिय पत्नी थी। 1657 ये वो समय है जब औरंगजेब का उत्तराधिकार का युद्ध चल रहा था, भाइयों के बीच संघर्ष था राजगद्दी को प्राप्त करने के लिए। इसी दौरान राबिया उद दौरानी की मृत्यु हो गई।
1657 में। ये औरंगजेब की प्रिय रानी थी, प्रिय बेगम थी। औरंगजेब ने इसकी याद में ताजमहल की तरह ही बहुत ही नायाब इमारत बनाने के लिए उसने सोचा और इसका मकबरा औरंगजेब का जो पुत्र था शाहजादा आजम, उसकी देखरेख में औरंगाबाद में बनाया गया, जो 1679 में बन करके तैयार हुआ। 1679 में शाहजादा आजम की देखरेख में बना और ये ताजमहल की हूबहू प्रतिकृति थी और इसीलिए इसको दूसरा ताजमहल के नाम से भी जानते हैं। तो औरंगजेब ने अपनी प्रिय बेगम की याद में अपने पिता शाहजहां की तरह ही उसने एक दूसरा ताजमहल बनाने के लिए सोचा और उसको मूर्त रूप दिया, लेकिन वास्तुकला की दृष्टि से ये उतना अच्छा नहीं बन पाया। तो दूसरा ताजमहल कहाँ है? औरंगाबाद में। किसके द्वारा बनाया गया? औरंगजेब के द्वारा। राबिया उद दौरानी जो उसकी बेगम थी, या जिसका वास्तविक नाम था दिलरस बानो बेगम, इसे बीबी का मकबरा भी कहा जाता है। इस इमारत को बीबी के मकबरे के नाम से भी जानते हैं। औरंगाबाद वो स्थान है जहां औरंगजेब की दो पत्नियां दफन हैं, एक तो राबिया उद दौरानी और दूसरी वो पत्नी जो हिंदू थी, हीराबाई जैनाबादी। हीराबाई जैनाबादी की कब्र भी औरंगाबाद में ही, और औरंगाबाद से थोड़ी दूर पर औरंगजेब की कब्र है, जिसको कहते हैं खुलताबाद। खुलताबाद में औरंगजेब की कब्र है। औरंगजेब कट्टर इस्लामी सिद्धांतों को मानने वाला था, इसलिए उसने अपनी वसीयत में लिखा कि उसकी कब्र पर कोई ऐसा मकबरा ना बनाया जाए, उसकी कब्र मिट्टी की रखी जाए, और इसीलिए उसकी कब्र पर कोई मकबरा नहीं है, खुले में मिट्टी की कब्र है। एक बहुत ही सादगीपूर्ण जैसा उसने जीवन जिया, उसी प्रकार की उसकी कब्र भी आज भी है। औरंगजेब कट्टर इस्लामी सिद्धांतों को मानने वाला था, संगीत से बहुत नफरत करता था। मुगल दरबार के सारे जो ऐसे कलाकार थे, संगीतकार थे, उन सबको उसने दरबार से हटा दिया। लेकिन उसका जो व्यक्तित्व था, जो उसका दोहरा व्यक्तित्व है, वो स्वयं बहुत अच्छी वीणा बजाता था, बहुत अच्छा वीणा वादक था।
तो एक ओर संगीत से नफरत करने वाला, लेकिन दूसरी ओर उसके दिल में एक ऐसा व्यक्ति था जो संगीत से प्रेम करता था और एकांत में वो वीणा का आनंद लेता था। ये उसके व्यक्तित्व का विरोधाभासी चरित्र है। औरंगजेब जहां एक कट्टर इस्लामी सिद्धांतों को मानने वाला, अनेकों मंदिरों को ध्वस्त करके इस्लाम धर्म का प्रचार करने वाला, इस रूप में हम उसका वर्णन पाते हैं। वहीं कुछ ऐसे मंदिर हैं जहां आज भी औरंगजेब के द्वारा उन मंदिरों को दिए गए दान और अनुदान के ताम्रपत्र इस बात के सबूत हैं कि औरंगजेब के मन में ऐसे मंदिरों के प्रति, ऐसे हिंदू धर्मगुरुओं के प्रति श्रद्धा भी थी। तो ये भी उसके व्यक्तित्व का एक दोहरा चरित्र है। औरंगजेब के ये जो तथ्य हैं, इन तथ्यों से बहुत से लोग परिचित नहीं हैं, इसलिए मित्रों इन तथ्यों को भी साथ साथ जानें और ऐसे विविध तथ्यों के साथ हम आपसे फिर रूबरू होते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा आप अपनी प्रतिक्रिया भी देंगे, चैनल को लाइक तथा सब्सक्राइब भी करते रहेंगे। थैंक्स।